व्हिडिओ मिळवण्याकरिता सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनला प्रेस करा.
नमस्ते बच्चों, कक्षा तीसरी hindi_balbharati में आप सभी नन्हे मुन्ने बच्चों का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे nani ji ka gav, यह बहुत ही खूबसूरत कविता। बच्चों, आपने कभी गांव देखा है? हमने तो देखा है। हम जब छोटे थे तो हम हमारे नानी जी के गांव जाते थे। अभी नानी जी यानी कौन है? हमारे माता जी की माता, उन्हें हम नानी कहते हैं। जब भी हम गांव में जाते हैं तो हम चारों तरफ हरियाली देखते हैं। बहुत सारे पशु पक्षी, मुर्गा, भैंस, बकरी, ऐसे बहुत सारे जानवर हम गांव में देखते हैं। तो आज हम nani ji ka gav यह कविता पढ़ेंगे और इस कविता का आनंद लेंगे। यह जो कविता है यह लिखी है डॉक्टर उदयराज उपाध्याय। इन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से नानी जी के गांव का वर्णन इस कविता में किया है। हमने खूब बिताई छुट्टी नानी जी के गांव में, अमराई के सघन छाँव में बैठ मजे से खेले हम, पके आम खाए जी भर कर, हिला टहनियाँ पेड़ों की हम, आया खूब मज़ा है हमको नानी जी के गांव में, हमने खूब बिताई छुट्टी नानी जी के गांव में। सच है ना दोस्तों, हम नानी जी के गांव में बहुत ही मज़े से अपनी छुट्टियां बिताते हैं। तो यहाँ पे हम पहले शब्दार्थ देखेंगे। यहाँ पे है हमने खूब बिताई छुट्टी। खूब, खूब यानी क्या होता है? बहुत, यानी हमने बहुत सारी छुट्टियां बिताई है। कहाँ पर? नानी जी के गांव में। नानी जी के गांव में हमने बहुत सारी अपनी धूपकाले की छुट्टियां, गर्मी की छुट्टियां या कोई भी छुट्टियां हो, दिवाली की छुट्टियां, तो यह हमने मनाई है। अमराई की सघन छाँव में। अमराई, अमराई यानी क्या होता है? आम का बगीचा। तो आम का जो बगीचा है, सघन यानी घना, बहुत बड़ा घना आम का एक बगीचा है। वहाँ पर छाँव यानी छाया, आम के बगीचे का जो घना पेड़ है उसकी छाया में हमने बैठ मज़े से खेले हम। वहाँ पर हम बैठे हैं मज़े से और बहुत सारे खेल हमने वहाँ पर खेले हैं। पके आम खाए जी भरकर। हमने क्या किया है, जो अमराई है, आम का बगीचा है, उसके जो आम है पके हुए हमने जी भरकर खाए हैं, यानी पेट भरकर खाए हैं। हिला टहनियाँ पेड़ों की हम। टहनियाँ, टहनियाँ यानी क्या होता है? डालियाँ। जो डालियाँ है पेड़ों की, यह हम खूब हिलाते थे। आया खूब मज़ा है हमको।
हमको बहुत मज़ा आया है। खूब यानी बहुत। हमें नानी जी के गांव में बहुत बहुत मज़ा आया है। सुबह शाम पकवान मिठाई, नानी जी हर रोज़ खिलाती। अद्भुत कथा कहानी मोहक, खूब प्यार से हमें सुनाती। मन हो जाता खुशबू जैसा नानी जी के गांव में। हमने खूब बिताई छुट्टी नानी जी के गांव में। सुबह शाम यानी सवेरे और शाम को हमें हमारी नानी क्या खिलाती है? पकवान मिठाई। पकवान यानी क्या होता है? व्यंजन। बहुत स्वादिष्ट ऐसे व्यंजन नानी बनाती है और हमें खिलाती है। अद्भुत कथा कहानी मोहक। अद्भुत यानी होता है अनोखा, यानी हमें बहुत सी अनोखी कहानी हमने कभी सुनी नहीं है, ऐसी सुंदर सुंदर कहानी। मोहक यानी लुभावनी, लुभावनी कहानियाँ जो हमारे मन को मोहित करती है, आकर्षित करती है, ऐसी कहानी हमें नानी रोज़ बहुत ही प्यार से सुनाती है। मन हो जाता खुशबू जैसा, खुशबू यानी सुगंध। हमारा जो मन है यह सुगंध देता है। कहाँ पर? नानी जी के गांव में। इसलिए हमें नानी जी के गांव में जाना बहुत बहुत पसंद है। तो बच्चों, आपको आपके नानी जी के गांव में जाना पसंद है या नहीं, यह मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं स्वाध्याय की ओर। हमारा पहला प्रश्न है यहाँ पर, माँ से बालगीत या लोरी सुनो और सुनाओ। आपको जो भी बालगीत या लोरी सुनना है वह अपने माँ से कहना है और उसको सुनना है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा प्रश्न दिया है, शब्दों की अंत्याक्षरी खेलो। शब्दों की अंत्याक्षरी खेलो यानी इसका मतलब होता है जो आखिरी शब्द है उससे आपको पहला शब्द बनाना है। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण के तौर पर दिया है तोता, ता से बनता है यहाँ पे ताली, ल आया है तो ल से बनता है लहर, र आया है तो र से बनता है रजनी। आखिरी शब्द इसका है न, न से होता है नदी। इसका आखिरी शब्द है the, the से होता है दीपा, पौधा, धान। यहाँ पे जो आखिरी शब्द आपको दिया है उससे आपको नया शब्द बनाना है। हमारा पहला शब्द है यहाँ पर तोता। तोते से तराजू, जहाज, जामुन यह शब्द बनते हैं। उसके बाद है हमारा दूसरा शब्द ताली। ताली से बनता है ल लड्डू, ड डफली, ल लड़की। हमारा तीसरा शब्द है लहर। र आता है आखिरी में तो र से होता है राम, मछली, लस्सी। उसके बाद है रजनी, नमन, नयन, नाम। पांचवा शब्द है हमारा यहाँ पर नदी। द से बनता है दान। न से आखिरी जो जो आखिरी शब्द है न, उससे बनता है नानी। न से बनता है नल। हमारा छठा शब्द है दीपा। पा, प से बनता है पतंग। ग से बनता है गमला। ल से लकड़ी। हमारा सातवां शब्द है यहाँ पर पौधा। धा से बनता है धागा, ग से बनता है गाय, य से बनता है योगा। हमारा आठवां शब्द है धान। न से बनता है नज़र, र से बनता है राजा और ज से बनता है जंगल। हमारा अगला प्रश्न है, कविता में आए क्रमानुसार निम्नलिखित पंक्तियों को पढ़ो। यानी आपको यहाँ पर कुछ कविता की पंक्तियाँ दी है, उसको आपको सीधा करके लिखना है। यानी यहाँ पर उल्टा पुल्टा दिया है, आपको इस कविता की पंक्तियाँ सीधी करके लिखना है। जैसे कि यहाँ पर आपको पहले दिया है, बैठ मज़े से खेले हम, हिला टहनियाँ पेड़ों की हम, अमराई की सघन छाँव में, पके आम खाए जी भरकर। आप यहाँ पर इस कविता में देख सकते हैं, अमराई की सघन छाँव में यह जो पंक्ति है यह पहले आई है। उसके बाद बैठ मज़े से खेले हम, यह पंक्ति यहाँ पे दूसरे नंबर पर है। पके आम खाए जी भरकर, यह तीसरे नंबर पर आई है। और हिला टहनियाँ पेड़ों की हम, यह जो पंक्ति है यहाँ पे आखिरी में दी है। मैंने यहाँ पे इसका उत्तर लिखकर दिया है, अमराई की सघन छाँव में बैठे मज़े से खेले हम, पके आम खाए जी भरकर, हिला टहनियाँ पेड़ों की हम। हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला प्रश्न है, बच्चे छुट्टियां मनाने कहाँ गए थे? इसका उत्तर है, बच्चे अमराई की सघन छाँव में खेले। हमारा तीसरा प्रश्न है, बच्चे ने जी भरकर क्या खाया? इसका उत्तर है, बच्चों ने जी भरकर पके आम खाए। चौथा प्रश्न है, बच्चों को पकवान मिठाई कौन खिलाता था? इसका उत्तर है, बच्चों को पकवान मिठाई नानी जी खिलाती थी।
पांचवा प्रश्न है, नानी जी बच्चों को कैसे कथा कहानी सुनाती थी, यानी कौन कौन सी कथा कहानी वह सुनाती थी? इसका उत्तर है, नानी जी बच्चों को अद्भुत कथा कहानी सुनाती थी। छठा प्रश्न है, बच्चों को, बच्चों का मन कैसे हो जाता था? इसका उत्तर है, बच्चों का मन खुशबू जैसा हो जाता था। हमारा अगला प्रश्न है, कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। पहला है, हमने खूब बिताई छुट्टी। यहाँ पर बिताई के नीचे रिक्त स्थान दिया है। दूसरा है, अमराई की सघन छाव में, सघन को डैश किया है। तीसरा है, हिला डैश पेड़ों की हम, इसका उत्तर है टहनिया। चौथा है, नानी जी रिक्त स्थान खिलाती, इसका उत्तर है हर रोज। पांचवी पंक्ति है हमारी, रिक्त स्थान भरो, कथा कहानी मोहक, इसका उत्तर है अद्भुत। छठी रिक्त स्थान भरो है हमारी पंक्तियां पूरी करो, मन हो जाता रिक्त स्थान जैसा, इसका उत्तर है खुशबू। अभी हमारा प्रश्न है, कविता से चुनकर समानार्थी शब्द लिखो। यहाँ पर आपको पहला शब्द दिया है छाया छाव, दूसरा है टहनिया डालिया, तीसरा है वृक्ष पेड़, चौथा है बहुत खूब, पांचवा है मिष्ठान्न मिठाई। छठा समानार्थी शब्द है सबेरे सुबह, संध्या शाम, प्रतिदिन रोज, सुगंध खुशबू, मजा आनंद। अगला प्रश्न है, शब्दों का वाक्य में प्रयोग करो। पहला प्रश्न है छुट्टी, यानी छुट्टी यह शब्द आपको दिया है, आपको इसका वाक्य में प्रयोग करना है, उसका एक वाक्य बनाना है। छुट्टी का होता है, मैं छुट्टियां मनाने nani ji ka gav गई थी। यहाँ पर माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर आधा चांद नहीं आया, कुछ तकनीकी वजह से, टेक्निकल इशू है वो, तो यहाँ पर या के ऊपर आधा चांद लगाना है। दूसरा है पेड़, मेरे घर में बहुत सारे पेड़ है। तीसरा है पकवान, हमारे घर में बहुत पकवान बने हैं। चौथा है मिठाई, मैं रोज़ मिठाई खाती हूँ। इस तरह से आपको कुछ वाक्य अपने मन से भी बना सकते हो।
हमारा अगला प्रश्न है, वचन बदलकर लिखिए। वचन वचन यानी क्या होता है, पहले मैं ये आपको बताना चाहूँगी। वचन का शाब्दिक अर्थ संख्या वाचन होता है, अर्थात जिसमें एक या एक से अधिक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। यहाँ पर पहला शब्द है वचन बदल कर लिखिए, कौवा कौवे, पत्ता पत्ते, रोटी रोटियाँ, डाली डालियाँ, लोमड़ी लोमड़ियाँ, मछली मछलियाँ, तारा तारे, टुकड़ा टुकड़े। बच्चों, आप सबको पता है जो आम है यह फलों का राजा है। हम उसे फलों का राजा, हमारा नेशनल फ्रूट बोलते हैं। आम से हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, साल भर उसको खा सकते हैं। तो यहाँ पर एक प्रश्न दिया गया है, चित्रों को देखकर आम से बने खाद्य पदार्थों को पहचानो और उनके नाम बताओ। आम को हम अमचूर बनाते हैं और अमचूर की पाउडर हम साल भर यूज़ करते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं। दूसरी चीज़ हम बना सकते हैं, यह चित्र है अचार का। आम से हम अचार भी बनाते हैं। ये जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है ये मुरब्बा है। चौथा चित्र है आम रस का। पांचवा चित्र है आम रोटी, इसे हम अमावट भी कहते हैं। चित्र है मैंगो आइसक्रीम, ये मैंगो फ्लेवर में आती है आइसक्रीम जो आपको किसी भी सीज़न में मिल जाएंगी।